हे गाइज, आप सबका फिर से एक नए वीडियो पे स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Airtel Payment Bank के पोर्टल से आप इलेक्ट्रिसिटी बिल कैसे पे करेंगे, जमा करके बताने वाले हैं। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहें। अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब वाले बटन को दबा के नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेट कर दे, ताकि जब भी मैं वीडियो लाऊं आप तक पहुंचती रहे। सबसे पहले आपको आ जाना है, अपने एयरटेल पोर्टल ओपन कर लेना है, जैसे कि हमने ओपन कर लिया है। और होम वाले सेक्शन पे आएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सेकेंड लाइन में आपको थर्ड नंबर ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी, जस्ट आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको बोला जाएगा इंटर कस्टमर मोबाइल नंबर। आपको यहाँ से कोई भी नंबर डाल सकते हैं या बिलर का, कस्टमर का जो नंबर है वहाँ से यहाँ से आप फिल कर लेंगे। जस्ट आपको सेकेंड करना है यहाँ पे सिलेक्ट स्टेट, आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं या कस्टमर जिस स्टेट का है वो आपका स्टेट अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे स्टेट के जस्ट बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट बिलर का यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर या कंपनी आपको सिलेक्ट करनी पड़ेगी। जैसे कि बिहार में दो कंपनी है, नॉर्थ बिहार पावर डिस्ट्रीब्यूटर और साउथ बिहार पावर डिस्ट्रीब्यूटर। तो यहाँ से हमारा जो है customer north Bihar power distributor के अंदर आता है, तो यहाँ से हम ये सिलेक्ट कर लेते हैं। जस्ट आपको यहाँ से आप देख सकते हैं CA number, जैसे कि हमारे पिछले वीडियो में बिजली बिल पेटीएम से और भी अदर से बताए हैं कैसे पे करते हैं, उसमें भी CA number होता है, कंज्यूमर नंबर, उपभोक्ता संख्या। उपभोक्ता संख्या यहाँ पे आपको फिल कर देना। जस्ट आपको यहाँ पे नीचे करना है फैक्स बिल, इस पे क्लिक करना है। आपके सामने एक नया पेज आ जाएगी जिसमें देख सकते हैं आपका कस्टमर का नाम और बिल डेट और ड्यूज डेट, आपको ये तीनों बताया जाएगा। लास्ट में आपको नीचे देख सकते हैं पेमेंट डिटेल्स में आपका कितने का बिल है ये भी आपको बताया जाएगा। जैसे कि 2009 रुपये का ये बिल है और यहाँ पे कोई चार्ज नहीं है। आपको टोटल अमाउंट 2009 रुपये यहाँ से पे करने पड़ेंगे। जस्ट हम यहाँ पे आपको पिन अपना डालेंगे और ये बिल को पे करेंगे। बिल पे पे जस्ट आपको क्लिक करना है। जैसे ही बिल पे करेंगे आपके सामने देख सकते हैं ये ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल रहा और ये आपका बिजली बिल पे हो चुका है। यहाँ से आप देख सकते हैं जस्ट आपको प्रिंट रिसिप्ट का ऑप्शन दिया जा रहा है, जस्ट इस पर क्लिक करना है और अपने कस्टमर को ये रिसीविंग प्रिंट करके दे देना है। इस वीडियो में इतना ही तक। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।